अटारा सो आट में आजी के दिन विलियम शेक्स्पियर के मैकबित नाटक के साथ लंदन के रॉयल थेटर को मरम्मत के बाद सजाध जाकर दुबारा खोला गया था नाटक के बाद दा क्वेर नाम का म्यूजिकल शो भी हुआ लंदन के इस मशुहूर ओपेरा हाउस को आज दा रॉयल ओपेरा हाउस के नाम से जाना जाता है इसका वास्तविक नाम थेटर रॉयल था माना जाता है कि 1732 में इस हाउस का सबसे पहले निर्माण हुआ था 1732 में ही पहली बार यहां बैले पेश किया गया और इसके बाद ओपेरा होने शुरू हुए 1735 से 1769 तक यहां नियमें ट्रूप से कारिक्रेम होते थे 20 सितंबर 1808 में रॉयल थेटर में आग लग गई जिसमें थेटर का काफी नुकसान हुआ इस गटना के बाद दिसमबर 1808 में दूसर थेटर का निर्माल शुरू हुआ 5 मार्च 1856 में एक बार फिर थीटर में आग लग गई 1857 में तीसरे थेटर का काम शुरू हुआ या तीसरी इमारत अपेरा हाॉस के केंद्र में है 1892 में थेटर रॉयल उपेरा हाउस के नाम से खोला गया 1906 में आजी के दिन हाज से कवी काका हातरसी का जन्म हुआ था काका जब 15 दिन के थे तबी पलेक की महामारी ने उनके पिता को छीन लिया भैंकर गरीबी में काका ने अपना संगर्श जारी रखा और छोटी मोटी नौकरियों के साथ कवीता, रचना और संगीत शिक्षा लेते रहे वैसे तो काका हातरसी का असली नाम प्रभूलाल गर्ग था लेकिन उन्होंने बचपन में एक नाटक में काका का किरदार निभाया था तबी से प्रभूलाल गर्ग काका नाम से मशूर हो गए इनकी पहली कावी रचना 1933 में गुलदस्ता मासिक पत्रिगा में छपी थी काका की कार्तूस और काका की फुल्डणियां जैसे इस्तंबों से इन्होंने पाटकों को सामाजिक जिम्मेदार्यों के प्रति सचेत करने का काम किया काका के प्रहसन, लूट नीती मंथनकरी, खिलकिलाहट, काका तरंग, जै बोलो बैमान की, यार सब तक काका के व्यंग बाण, काका के चुटकले आदी इनकी बेहतरीन व्यंग रचनाएं हैं 1985 में काका कुपद मुश्री सम्मान से नवाजा गया, इनके नाम से चलाया गया काका हातरसी पुरसकार, हर वर्ष एक सर्वुश्रेष्ट हास्स कवी को दिया जाता है 18 सितंबर 1906 को जन्म लेने वाले काका हातरसी का निधन भी 18 सितंबर 1995 में हुआ था 1950 में आज एक दिन मशूर अबनेत्री शबाना आजमी का जन्म हुआ था शबाना आजमी ने अपने फिल्मी करियर की शुरुवात 1973 में श्याम बेनेगल की फिल्म अंकुर से की थी इस फिल्म की सफलता ने शबाना आजमी को बॉली वुड में एक अलग पहचान दिलाई अंकुर के लिए उन्हें सर्व शुरिष्ट अबनेत्री का राश्ट्री प्रसकार भी मिला फिल्म अंकुर के बाद 1983 से 1985 तक लगातार तीन सालों अर्थ, खंडहर और पार जैसी फिल्मों के लिए शबाना को सर्व शुरिष्ट अबनेत्री के राश्ट्री प्रसकार से सम्मानित किया गया निशान्त, स्पर्ष, मंडी, मासूम, शतरंच के खिलाडी, अमर अगबर एंथुनी, परवरिष, मैं आजाद हूँ आदि इनकी बेहतरीन फिल्मे हैं 1978 में आज एक दिन मिस्र के ततकालीन राश्ट्रपती अनवर अल सादत और इसराइल के ततकालीन प्रधान मंतरी मेना केम बेगिन शान्ती समझोते पर राजी हुए थी ये शान्ती समझोता ततकालीन अमेरिकी राश्ट्रपती जिमी कार्टर की मौजूदगी में हुआ था इस समझोते के बाद बेगिन और सादत संयुक्त रूप से नॉबल शान्ती प्रसकार से सम्मानित किये गए दो हफ़तों तक चली लंबी वारताओं के बाद ये बैटक अमेरिका के कैम डेविड में हुई थी समझोते के चलते इसराइल ने मिसर का सिनाई लाका खाली कर दिया था इसके बदले मिसर ने इसराइल को राश्ट्र के रूप में मानिता दी थी अरब लीग के देशों ने समझोते के लिए मिसर की करी निंदा की और मिसर को अरब लीग में अपनी जगह से हांदोना पड़ा मिसर के तदकालीन राश्ट्पती विवादों में आ गए और 1981 में उनकी हत्या कर दी गई इस समझोते में फिलिस्तीनी लोगों को आत्म निरने का अधिकार दिया गया और 1987 में अमेरिका के तदकालीन राश्ट्पती रॉनाल्ड रीगन ने कुछ वर्षों में एक हजार परमाडू मिसालें खत्म करने की घोशना की थी रीगन ने दुनिया को बताया कि अमेरिका और सोवियस संग इस बात के लिए राजी हो गए हैं कि हजारों परमाडू मिसालों को अगले कुछ सालों में चरण बद तरीके से घटा दिया जाएगा रूस और अमेरिका के बीच परमाडू हत्यार घटाने के मुद्दे पर यह पहला ठोस समझोता था इस समझोते से पहले करीब 50 सालों तक परमाडू हत्यार केवल बढ़ ही रहे थे समझोते में मद्यम और कम दूरी की मिसालों को कम किया जाना तै हुआ यह सभी मिसालें यूरप के कई मुलकों और सोवियस संग में थी हाला कि खत्म की जाने वाली मिसालों की तादाद दुनिया भर में मौजूद परमाडू हत्यारों का महस तीन प्रश्यत हिस्सा थी विश्व में शान्ती के लिए काम करने वालों ने इस कदम का स्वागत गिया आखरकार रोनाल्ड रीगन और सोवियस संग के सरवोच नेता मिखाइल गुरबाच चौफ ने दिसंबर के महीने में समझोते पर हस्ताक्षर गिये